hello friends, मैं Naushad और आप देख रहे हैं my personal experience Poland. Friends, आज की वीडियो में मैं आप लोग को वो चीज़ बताने वाला हूँ, इंपॉर्टेंट न्यूज़, जो कि अभी आप लोग का सबमिशन का टाइम आएगा। जिनको जिनको भाई को अपॉइंटमेंट मिलेगी उनका सबमिशन होगा। सबमिशन करने के बाद उनको क्या होगा, Embassy में कैसे प्रेजेंट होना है, कैसे वहाँ पे क्या कहना है, क्या बात होनी है, क्या क्या हो रहा है, सारी चीज़ों का update मैं आपको देता हूँ अभी। तो फ्रेंड्स, वीडियो पे पूरी देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। और आपको मैं अभी Embassy की स्लिप भी इस पे शो कर दूंगा कि कौन सी स्लिप है, कैसी है, क्या उसमें पैसे हैं, कितना वीज़ा फ़ीस है आपकी, सब चीज़ें आपको इस वीडियो में मिलेगी। Embassy की पूरी डिटेल मैं आपको दूंगा, अंदर कैसे कैसे क्या हो रहा है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप नहीं करिएगा। स्किप करेंगे तो आपका कोई भी पॉइंट छूटेगा, फिर आपको शायद वीडियो दोबारा देखनी पड़ेगी, नो प्रॉब्लम। बट आप वीडियो को पूरी देखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा share करिएगा, अपने Comments करिएगा, दोस्तों में share करिएगा, ताकि उनको भी पहले से तैयारी कर लें। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, अभी सबमिशन का टाइम है तो अभी डायरेक्ट Embassy में जाना है। अभी सबसे बड़ी टेंशन आप लोगों की हल्की कर दूं कि लोगों का ये माइंड में बात आ रही है कि भाई अब तो इंटरव्यू होना बहुत ही कंपलसरी है, क्योंकि मुझे जाना है Embassy. Embassy में इंटरव्यू होगा और लोग वीडियो भी बना रहे हैं। काफ़ी मैंने लोगों को देखा कि वीडियो बनाना शुरू हो गई, भाई ये इंटरव्यू होगा, वो इंटरव्यू होगा। ऐसा कुछ भी नहीं है भाई, कुछ भी ऐसा नहीं है। अभी जिनका जिनका सबमिशन हो रहा है, अभी मैं आपको स्लिप दिखाऊंगा। मेरे एक व्यूअर्स हैं, उनका सबमिशन हो चुका है, वो अंदर गए, उन्होंने पूरी डिटेल उनको देखने को मिला, सब कुछ हुआ, मेरी बात हुई। तो वो चीज़ मैं आप लोगों को share कर रहा हूँ हंड्रेड परसेंट। जो चीज़ हंड्रेड परसेंट होती है वो मैंने आप लोगों को आज बताने जा रहा हूँ, क्योंकि भाई अंदर दिल्ली Embassy में, जो दिल्ली की Poland Embassy है, उसमें तीन काउंटर लगे हुए हैं अंदर। तीन काउंटर में आपको जाना है, जाने के बाद वहाँ पे अपनी फ़ाइल सबमिट करनी है। जैसे कि सबसे पहले आपको जाना होता है अपनी फ़ाइल लेके, स्टेप बाय स्टेप आपका नंबर आएगा। नंबर आने के बाद आपको काउंटर पे जाना है, अपनी फ़ाइल सबमिट करना है। फ़ाइल सबमिट करने के बाद पेमेंट करना है अपना वीज़ा का फ़ीस और बाहर चले आना है। भाई कोई इंटरव्यू नहीं हो रहा है, पहली बात। अगर आपका इंटरव्यू होगा तो फिर आपको मेल आएगा, क्योंकि इंटरव्यू होगा तो पर्सनल तरीके से होगा, भीड़ में आपका इंटरव्यू नहीं होगा। तीन काउंटर लगे हुए हैं, उसमें इंटरव्यू नहीं हो रहा है, क्योंकि इंटरव्यू करेंगे तो फिर दिन भर में फ़ाइल कितनी होगी, कितनी फ़ाइल कलेक्ट करेंगे वो। तो ब्रदर, अभी सबसे बड़ी टेंशन ये नहीं है कि आपका इंटरव्यू होना है वहाँ या आपका ऐसा कुछ सवाल जवाब होंगे। कोई सवाल जवाब नहीं हो रहा है, आपको सीधा अंदर जाके फ़ाइल जमा करनी है। एक तो सबसे बड़ी चीज़ ये हो गई इंपॉर्टेंट। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप लोगों को सात हज़ार चौवन रुपये अभी मैं आपको स्लिप दिखा दूंगा, वो स्लिप आपके स्क्रीन पे आएगी और फिर आप देख सकेंगे पूरी डिटेल। तो मैंने इंपॉर्टेंट आपको ये बताया कि पहले बात तो इंटरव्यू की टेंशन लेके आपको नहीं जाना है। हाँ, ये है कि थोड़ा बहुत आपको अपने Work Permit के बारे में पता होना चाहिए, लेकिन उस टाइम आपसे इंटरव्यू नहीं होगा। अगर इंटरव्यू होगा तो आपको ईमेल आ जाएगी, ठीक है। आपको ईमेल अपनी लेके जानी है, सारे डॉक्यूमेंट्स अच्छे से तैयारी करके लेके जानी है और वहाँ जाके अपने वीज़ा के लिए अप्लाई करना है। तो फ्रेंड्स, अभी चलिए दिखाता हूँ मैं आप लोगों को स्लिप कि आपकी स्लिप पे क्या है, कैसे कैसे क्या update है उसमें हर चीज़।
स्लिप कितनी बड़ी है, वो कैसी दिखती है, कैसे कैसे इसमें फ़ीस है और कैसे आपको कलेक्ट करना है, कब आपको ईमेल आएगा। ईमेल आपको आएगा आपका रिज़ल्ट से पंद्रह दिन के बाद। जैसे मान लीजिए फॉर एग्ज़ाम्पल आज आप एक तारीख को आपने फ़ाइल सबमिट करी है, एक तारीख के बाद आप पंद्रह दिन से बीस दिन के बीच में आपको जब भी मेल आता है उसके बाद ही आपको जाना है पासपोर्ट कलेक्ट करने के लिए। वो मेल में आपको बता देंगे कि आप आके अपना पासपोर्ट कलेक्ट कर सकते हैं। इस तरीके से अभी सिस्टम चल रहा है और अंदर तीन काउंटर लगे हुए हैं। टेंशन वाली बात नहीं है भाई, कोई सवाल जवाब ज़्यादा नहीं है कुछ भी, क्योंकि उनको फ़ाइल लेनी है और फ़ाइल लेके उस पर काम होना है। तो ये आप लोग इतना टेंशन मत लें कि अंदर क्या होगा और कैसे जाना है, कैसे जाना है। साफ़ सुथरे बढ़िया जाइए, अपनी ड्रेसिंग करके साफ़ सुथरा, बस कोई टेंशन वाली बात नहीं है। चलिए मैं दिखाता हूँ आप लोगों को स्लिप दिखा के फिर बताता हूँ कि इसमें कैसे कैसे कहाँ पे क्या लिखा है। चलिए देखिए अपनी स्क्रीन पे आपको, ये स्क्रीन पे आपकी स्लिप। तो फ्रेंड्स ये आप देख सकते हैं आपके सामने जो ये आपको स्क्रीन पे एक स्लिप दिख रही है, इसमें नीचे बारकोड है और ये जो आपको ये स्लिप दिख रही है, मैंने इसमें कुछ चीज़ें जो पर्सनल है वो मैंने एडिट कर दिए, बंद कर दी, इसको क्लोज़ कर दिया है। तो फ्रेंड्स ये मैं आपको दिखाना चाह रहा था, ये है Embassy की Submission slip जो पहले मिलती थी वीएफएस में, वो लंबी सी होती थी, पतली सी। अब जो मिल रही है वो ये है Submission slip. इसमें आप लोगों को बहुत सी इन्फॉर्मेशन है कि अभी लोगों का माइंड में ये है कि कितने पैसे, वहाँ फ़ीस कितनी होगी, कैसी स्लिप होगी, कैसे कैसे क्या होगा। तो इसमें बहुत सी चीज़ें मैं बताने वाला हूँ आप लोग को। तो ये फ्रेंड देख सकते हैं, ये आपका सबसे ऊपर जो ये फाइव के बीच में इसमें एक नंबर होता है, 2023 17 तारीख की ये सबमिशन है। और आपको सबमिशन जब आपको पासपोर्ट करना होगा उससे पहले आपको ईमेल आ जाएगा। ईमेल आपको आएगा कि आप आके अपना पासपोर्ट कलेक्ट कर लें। तो फ्रेंड्स इसमें जो भी फ़ीस जमा हो रही है वो सात हज़ार चौवन रुपये जमा हो रही है। और Embassy की ये रसीद आपको स्लिप मिलेगी, इसको आप ट्रांस ट्रांसलेट कर सकते हैं इंग्लिश में, आपको समझ में आ जाएगा। तो फ्रेंड्स ये इम्पोर्टेंट चीज़ है कि सबसे बड़ी बात इसमें यह है कि जैसे कि पहले होता था कि उसमें कोरियर चार्ज और आपका उसमें मैसेज का, ईमेल का चार्ज, मैसेज चार्ज सब इंक्लूड होता था। तो अभी फर्स्ट ऑफ सितंबर को जो सबमिशन हुआ था दिल्ली में, उसमें फ़ीस लगी थी ग्यारह हज़ार नौ सौ। अभी ये फ़ीस कम हो गई है क्योंकि इसमें कोरियर चार्ज है ही नहीं, Embassy से अभी कोरियर नहीं होगा, आपको ख़ुद जाके ही अपना पासपोर्ट कलेक्ट करना होगा, क्योंकि उसमें अभी कोरियर वाला मैटर नहीं है कि आपको कोरियर दें वो और आपको आके आप ले घर पहुँचे आपके पासपोर्ट, ऐसा कोई मसला नहीं होगा अब, क्योंकि वो काम वीएफएस का था। Embassy ये काम नहीं करेगी, आपका पासपोर्ट लेगी और पासपोर्ट लेने के बाद आपको सीधा आपको मैसेज आ जाएगा आपके पासपोर्ट यानी कि वीज़ा जब आपका वो डिक्लेयर करेंगे, आपका जब क्लियर कर देंगे, आपको ईमेल आएगा और आप जाके पासपोर्ट अपना Embassy से कलेक्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये इम्पोर्टेंट, बहुत इम्पोर्टेंट न्यूज़ थी आप लोग को बताना समझा मैंने, क्योंकि अभी सभी लोग अपॉइंटमेंट के लिए वेट कर रहे हैं और अपॉइंटमेंट मिलने के बाद उनको पता भी नहीं होगा कि VFS Embassy का क्या है, कैसे स्लिप मिलेगी, इसे पैसे कितने देने अंदर। तो सबसे बड़ी चीज़ होती है कि इंसान दूर दूर से भी जाएंगे तो उनको ये नहीं पता होगा कि मुझे कितना वीज़ा फ़ीस देनी है। तो भाई दिल्ली में सात हज़ार चौवन रुपये आप लोगों का फ़ीस लगेगी और यही चीज़ आप लोगों को अपना कैरी करके जाना है। इतनी बड़ी स्लिप मिलेगी आपको, बता देंगे वो आपको पहले ही कि वीज़ा आपका जब आपको ईमेल आएगा उसके टाइम पे आ, आप आके वहाँ पे दिल्ली Embassy में पासपोर्ट कलेक्ट कर सकते हैं, दिल्ली Poland Embassy के अंदर। तो फ्रेंड्स ये वीडियो इंपॉर्टेंट थी, आज आप लोगों को एक इन्फॉर्मेशन दिया, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मुझे लगा कि आप लोग को ये पता होना चाहिए, तो मैंने ये वीडियो बनाई। तो भाई वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा share करिएगा, like करिएगा, Comments करिएगा। कोई भी सवाल हो Comments बॉक्स में Comments कर सकते हैं। मेरा नंबर आपको स्क्रीन पे मिल जाएगा। इस नंबर पे भाई आप लोग WhatsApp call किया करिए या व्हाट्सअप का मैसेज डाला करिए, मैं आप लोग को जवाब ज़रूर दूंगा। डायरेक्ट कॉल करते हैं, किसी टाइम रिसीव होती है, किसी टाइम नहीं रिसीव कर पाता क्योंकि भाई कॉलें बहुत ज़्यादा होती हैं। तो आप लोग मैसेज डालेंगे तो मुझे मैसेज मिल जाएगा, अगर मैं लेट भी देखूंगा बट रिप्लाई मिलेगा। अगर डायरेक्ट कॉल करेंगे तो वो कॉलें इतनी होती है मुझे समझ में नहीं आया किसकी क्या क्वेरी है। तो फ्रेंड्स इस चीज़ का आप लोग ख्याल रखें, आपका ही फ़ायदा होगा कि अगर मुझे मैसेज मिलेगा तो मैं आप लोग को रिप्लाई ज़रूर करूँगा। तो फ्रेंड्स वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा like करिएगा, share करिएगा, Comments करिएगा। फिर इंशाल्लाह मिलेंगे अगली वीडियो में। मैं आपका दोस्त Naushad, अल्लाह हाफिज़।